5 लाख, 10 लाख, 50 लाख रुपए लाते हैं और थोड़े टाइम में उनके पैसे जीरो हो जाते हैं। 2 रुपए का स्टॉक है और 50 रुपए हो जाएगा, या 2 रुपए का स्टॉक है वो 200 रुपए हो जाएगा, तो सब लोग पागल की तरह इस वीडियो को देखेंगे। जो मैंने कंपनी 2012 में शुरू करी थी एक कमरे और 2 लोगों के साथ, वो आज 300 प्लस की टीम और 3600 स्क्वायर फुट का ऑफिस जो बीकानेर में है। शेयर मार्केट एक सीढ़ी की तरह है दोस्तों, अगर हम एक एक सीढ़ी चढ़ेंगे तो डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे, लेकिन हमने ऐसा करा कि हम पांचवी सीढ़ी पे एक साथ चढ़ना चाहते हैं तो पैर भी टूट जाएगा और डीमैट अकाउंट भी खाली हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मैं Piyush Shangari, founder of Wealthonic Capital, मैं पिछले 12 सालों से आ, यही रोज देख रहा हूं कि आदमी को अगले दिन ही पैसा चाहिए। मतलब आज पैसा लगाया और अगले दिन वो करोड़पति होना चाहता है, अगले दिन वो लखपति होना चाहता है। ऐसा करेंगे तो आपका पैसा डूब जाएगा और फिर आप कैंडल्स ही देखते नजर आएंगे कि कैंडल्स कैसे आपकी पिघल रही है। पिछले 11 सालों से शेयर मार्केट में काम कर रहा हूं और करवा रहा हूं। मैं मैंने जब शुरू किया था, जब एक कमरे और 2 जनों से ये जर्नी स्टार्ट हुई थी, और आज 350 प्लस जनों की टीम और 25,000 के आसपास हमारे क्लाइंट्स हैं। तो आपको मैं यही बता रहा था कि शेयर मार्केट में पैसा रातों रात नहीं बनता है, आपको वेट करना पड़ता है। अगर आप वॉरेन बफे की भी जर्नी देखें तो रातों रात पैसा उन्होंने नहीं कमाया, लेकिन पैसा इतना कमाया कि उसको गिन नहीं सकते। तो आप ये चीज देखिए कि आपको कहाँ इन्वेस्ट करना है, कैसे इन्वेस्ट करना है और कितनी देर तक इन्वेस्ट करना है। सबसे जरूरी है ड्यूरेशन। अच्छा शेयर हम पकड़ लेते हैं और बहुत लोग अच्छा शेयर को चूज कर लेते हैं, लेकिन होता क्या है कि हम पांच रुपए, दस रुपए, पंद्रह रुपए प्रॉफिट में ही निकल जाते हैं और लॉस के शेयर्स को हम रख के बैठ जाते हैं। एमआरएफ आपके पास नहीं होगा, विप्रो आपके पास नहीं होगा। अब विप्रो की कहानी, अगर हमारे दादाजी ने विप्रो ले रखे होते तो आज आज आप आप देख पाएंगे कि आप कितने करोड़ों रुपए के मालिक होते। लेकिन यही गलती आप वापस मत करो कि आप, आपके बच्चे भी, आपके पोते भी ऐसा कह सकें कि हमारे दादाजी ने, हमारे फादर साहब ने ये शेयर नहीं लिए। तो स्टॉक मार्केट एक लंबी यात्रा है, बोरिंग यात्रा है। ये बोरिंग सिलसिले से चलती रहेगी क्योंकि ट्रेडिंग एक थ्रिल है, उसमें मजा है, लेकिन आपका पैसा आपके हाथों में है कि आप कैसे उसको जज करें कि आपका पैसा खराब करने के लिए है, आपका पैसा और टाइम खराब करने के लिए है, या आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हुए आपको एक वेल्थ क्रिएट करनी है।
Share market में तभी आओ जब आपको वेल्थ क्रिएशन करना हो, आपको एक बहुत बड़ा पेड़ क्रिएट करना है जिसमें पैसे ही पैसे लगे हों, क्योंकि share market जब पैसे देता है तो बम्पर फाड़ देता है, लेकिन उसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ता है, आपको धैर्य रखना पड़ेगा, आपको लंबी यात्रा में बहुत दुख मिलेंगे, बहुत बार ऐसा लगेगा कि बहुत प्रॉफिट हो गया है, शेयर बेच देता हूं, लेकिन अगर अच्छा बिजनेस है, अच्छा शेयर है तो आप लॉन्ग टर्म के लिए कैरी करो, क्योंकि बिजनेस को हम बेचा नहीं करते। मान लीजिए कि आप एक शॉप चला रहे हैं, शॉप बहुत अच्छी चल रही है, तो ऐसा नहीं करेंगे कि आप एक साल बाद उस शॉप को बेच देंगे, क्योंकि जब शॉप अच्छी चल रही है, आपका बिजनेस अच्छा चल रहा है, तो आने वाले टाइम में वो और ग्रो होगा। ऐसे ही share market है। Share market का सीधा सीधा मतलब है, जो मैं समझता हूं कि हर आदमी बिजनेस नहीं कर सकता, लेकिन इतना ज्ञान जरूर रख सकता है कि दूसरों के बिजनेस में अपना पैसा इन्वेस्ट कर सके। अगर मैं आपको विप्रो की कहानी बताऊं कि विप्रो 1985 में आया था और अगर किसी ने दस हजार रुपए लगाए होते तो आज उसकी वैल्यू 1500 करोड़ रुपए है। जी हाँ, 1500 करोड़। लेकिन इन्वेस्ट कितने करते हुए आए, जिसने दस हजार लगाए कोई बीस हजार में निकल गया, कोई पचास हजार में निकल गया, कोई दो लाख में निकल गया, लेकिन बहुत रेयर चांस में कोई इक्का दुक्का आदमी ही है जो 1500 करोड़ तक रुका। तो मैं आपको अपनी जर्नी से यही बताना चाहूंगा कि आप अगर किसी अच्छी कंपनी का शेयर खरीद रहे हैं तो उसको खरीद के रखें और उसको आप अपने तिजोरी में रखें, जिससे कि वो आपको वेल्थ क्रिएशन के वेल्थ क्रिएट कर सके आपकी। क्योंकि बिज, अच्छे बिजनेस मार्केट में जब काम करते हैं तो वो मल्टीप्लाई होते हैं, एडिशन नहीं होता उनमें, वहां पे मल्टीप्लिकेशन होता है। मैं अपने क्लाइंट्स को, मैं अपने इन्वेस्टर्स को यही समझाता हूं कि आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करें। लेकिन होता क्या है, सबको बोरियत भरी जिंदगी पसंद नहीं है, बोरियत भरा इन्वेस्टमेंट पसंद नहीं है। सबको यह पसंद है कि मैं आज पैसा लगाऊं, कल मुझे लाखों रुपए जुड़ जाए, कल मुझे करोड़पति हो जाए। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि हमारे stock market में सट्टा बहुत लोग करते हैं और सेबी खुद बोल रहा है कि 10 में से 9 लोग हार के जाते हैं। तो अब आपको तय करना है कि आप 9 लोगों के साथ होना चाहते हैं या एक लोगों के साथ। अगर मेरी माने, क्योंकि मैंने भी अपनी वेल्थ क्रिएट करी है इन्वेस्टमेंट के माध्यम से, 2012 में ही जब मैंने काम स्टार्ट किया तो मैंने अच्छे अच्छे शेयर्स लेके रखे जो आज तक मेरे पोर्टफोलियो में है। और अगर आपको भी अपनी वेल्थ क्रिएट करनी है, टाइम जरूर लगेगा, लेकिन इतनी वेल्थ क्रिएट होगी कि आप फाइनेंशियल फ्रीडम के हिस्सा बन जाओगे, फाइनेंशियल फ्रीडम में आ जाओगे। उस वक्त आपको ये देखने की जरूरत नहीं है कि आपके पास कितना पैसा है, कहां मैं खर्च कर रहा हूं। अगर आपको फाइनेंशियल फ्रीडम प्राप्त करनी है तो आप लॉन्ग टर्म निवेश कीजिए। बोरियत भरी जिंदगी से निकलना पड़ेगा, लेकिन आपका पैसा बहुत गुना बढ़ेगा। अगर मैं वेल्थ क्रिएशन का एग्जांपल दूं तो मेरे एक क्लाइंट हैं जिन्होंने 1999 में डॉक्टर रेड्डीज के शेयर बाय करे थे 50,000 रुपीस के, सिर्फ 50,000 रुपए के। वो बैंक में थे और उनको कोई दे गया शेयर कि आप ये शेयर रख लो फिजिकल फॉर्म में, लेकिन और आज उसकी वैल्यू देखें तो आज उसकी वैल्यू 3 करोड़ रुपए से ऊपर है। मतलब कितना वेल्थ क्रिएट किया। और बहुत सारे मेरे क्लाइंट्स ऐसे हैं जो ट्रेडिंग करते हैं, रातों रात पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन मैंने जैसा बताया 10 में से 9 लोग हारते ही हैं, क्योंकि सही रिसर्च, सही अनुभव उनको नहीं होता है और वो रातों रात अमीर बनना चाहते हैं। मेरे पास ऐसे बहुत सारे क्लाइंट्स हैं जो 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख रुपए लाते हैं और थोड़े टाइम में उनके पैसे जीरो हो जाते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि मैं एक दिन में ही, एक महीने में ही उसको करोड़ों रुपए में बदल दूं। दोस्तों होता क्या है कि हमें कहीं पर भी निवेश करना है तो उसकी अच्छी तरह रिसर्च करनी होती है। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो, मैं ये नहीं बोल रहा कि ट्रेडिंग गलत है, अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपको full time trader होना पड़ेगा, आपको रिसर्च करनी होगी, आपको कोई और काम नहीं करना है। फिर 9 से 3:30 आप कंप्यूटर पर ही बैठोगे, ट्रेडिंग ही करोगे और उससे आप अच्छा कमा पाओगे। रिस्क तो होगा ही, हर जगह रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है। अगर आपको ज्यादा कमाना है तो रिस्क तो आपका लगेगा ही, लेकिन अगर ट्रेडिंग को समझें तो ट्रेडिंग के लिए आपको बैठना पड़ेगा, आपको कोर काम अपना ट्रेडर का ही रखना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं बिजनेस भी करता रहूं और साथ-साथ ट्रेडिंग भी कर लूं तो ऐसा संभव नहीं है। तो अगर आप बिना किसी टेंशन के, बिना टाइम दिए हुए पैसा कमाना चाहते हैं तो आप इन्वेस्टमेंट करिए, और अगर आप फुल टाइम ट्रेडिंग कर सकते हैं, आपके पास और कोई काम नहीं है, क्योंकि आपका दिमाग भी शांत होना चाहिए, आपको रिसर्च भी होनी चाहिए, कौन सी कंपनी क्या कर रही है, कौन सी इंडस्ट्री आगे बढ़ने वाली है, क्या चार्ट्स की नॉलेज है, टेक्निकल फंडामेंटल्स आपको सब जानने पड़ेंगे, तभी आप एक full time trader बन सकते हैं। अगर मैं अपनी वेल्थ क्रिएशन जर्नी का एक्सपीरियंस शेयर करूं तो मैंने जितने भी स्टॉक्स लिए, अगर अच्छे चल रहे हैं, उसमें कोई बैड न्यूज़ नहीं है, भले कितना ही प्रॉफिट आ रहा हो, मैंने कभी प्रॉफिट बुकिंग नहीं की, उसको चलने ही दिया, क्योंकि अच्छा बिजनेस चल रहा है तो आगे और मल्टीप्लाई होगा। हर जना आजकल ये सोचता है कि पेनी स्टॉक ले लूं और पैसा कमा लूं, तो ऐसा संभव नहीं है। आपको एक अच्छा फंडामेंटल स्टॉक लेना पड़ेगा। मैंने बहुत सारे फंडामेंटल स्टॉक्स लिए जो आज तक मेरे पोर्टफोलियो में हैं और वो मल्टीफोल्ड होते जा रहे हैं, वो मल्टी बैगर होते जा रहे हैं। और मैं यही राय सबको देता हूं कि पेनी स्टॉक्स के लालच में ना पड़ें। अगर मैं ये बोलूं ना यहाँ पे आके कि 2 रुपए का स्टॉक है और 50 रुपए हो जाएगा, या 2 रुपए का स्टॉक है वो 200 रुपए हो जाएगा, तो सब लोग पागल की तरह इस वीडियो को देखेंगे और लगा भी देंगे उन शेयर्स पे। लेकिन होता क्या है दोस्तों कि वो 2 रुपए का शेयर बाद में 1 रुपए 50 पैसे हो जाता है और आपका पैसा उसमें खराब हो जाता है। अल्टीमेटली आपको फंडामेंटल शेयर्स पे आना पड़ेगा अगर आपको लॉन्ग टर्म अच्छा वेल्थ क्रिएट करना है तो। मैंने भी यही किया, मैंने शेयर्स को जोड़ता गया, धीरे धीरे जो अच्छे शेयर्स आते गए, हाँ जिसमें बैड न्यूज आई या कंपनी अपने ट्रैक से उतरी, वहां पे आपको वॉच रखनी जरूरी है, वहां पे आपको एग्जिट भी होना पड़ेगा, आपको थोड़ा अलर्ट होना जरूरी है। लेकिन ऐसा भी मैं नहीं कह रहा कि इन्वेस्टमेंट में आपको 24 घंटे देने हैं, आपको हर वक्त यूएस मार्केट भी देखना है, शाम को आपको फॉरेक्स भी देखना है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। इतना हार्ड, इतना कॉम्प्लेक्स नहीं है मार्केट, बहुत सिंपल है। अगर आपने अच्छी कंपनी चूज करी, अच्छी इंडस्ट्री चूज करी, तो आपका पोर्टफोलियो बढ़ना ही है। आपको बस पेशेंसफुली बैठना है और पेशेंसफुली बैठ के वॉच रखना है कि कहां पर कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही। अगर गड़बड़ हो रही है तो एग्जिट होना है। यही मेरा पोर्टफोलियो का आ, मेरा भी वेल्थ क्रिएशन का कारण बना डिसिप्लिन, क्योंकि लोगों में डिसिप्लिन नहीं होता। लोग एक शेयर से शादी कर लेते हैं, एक शेयर से शादी कर लेते हैं कि अब तो ये नीचे आ गया तो मैं इसको बेचूंगा नहीं क्योंकि ये मेरी हार्ड अर्न मनी है। और जब प्रॉफिट आता है तो सोचते हैं कि ये तो फोकट का पैसा है, हम ले लेते हैं। लेकिन होता नहीं है दोस्तों ऐसा, क्योंकि पैसा पैसा ही है। हम पैसे पैसे में डिफरेंशिएट करते हैं कि वो पैसा हमारा फोकट का है जो हमारा प्रॉफिट आया, और जो हमारा लॉस आया वो पैसा हमारा हार्ड अर्न मनी है। ऐसा नहीं होता। आपको पैसे को पैसे के हिसाब से ही रखना पड़ेगा। आपको अगर लॉस आ रहा है और कंपनी अगर सही नहीं है, गलत ट्रैक पर आ गई है, तो आपको लॉस भी बुक करना पड़ेगा। आपने उस स्टॉक से शादी नहीं करी है। तो इसलिए आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट रखिए, और अगर आप सही स्टॉक्स में हैं तो आप अच्छी तरीके से स्टॉक्स को बैठे रखिए, अच्छी तरीके से पकड़ लीजिए और वो आपको वेल्थ क्रिएट करके देगा। तो जो मैंने कंपनी 2012 में शुरू करी थी एक कमरे और दो लोगों के साथ, वो आज 300 प्लस की टीम और 3600 स्क्वायर फुट का ऑफिस जो बीकानेर में है, और 25,000 क्लाइंट के साथ हम उनका 200 करोड़ रुपए इन्वेस्टेड है हमारे पास, जो हम इन्वेस्ट करवा रहे हैं, अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं। हमारा मेन फोकस ही अवेयरनेस क्रिएट करना है। हम सेल्स करते ही नहीं है, सेल्स हो जाती है, क्योंकि जैसे जैसे हम अवेयरनेस क्रिएट करते हैं, क्योंकि लोगों को नॉलेज नहीं है स्टॉक मार्केट की। आज भी 8 से 9% लोगों के पास ही डीमैट अकाउंट है, और हम जिस तरीके से काम करते हैं, हमारा काम है अवेयरनेस क्रिएट करना, लोगों को एजुकेट करना, लोगों को फाइनेंशियल एजुकेशन पहुंचाना, जिससे कि वो ट्रेडिशनल टूल से जो आज भी F D, R D, P P F, L I C में निवेश कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं मॉडर्नाइजेशन में आए, कहीं ना कहीं अपना पैसा बिजनेस में लगाएं। वो वेल्थोनिक कैपिटल कर रही है। और मैं आपको भी यही कहूंगा कि आप जल्दी से जल्दी अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करिए और एक वेल्थ क्रिएशन की जर्नी में पार्टिसिपेट कीजिए। Thank you.
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।